हाय गाइस, हेलो बच्चे पार्टी, कैसे हो आप सब लोग? आई होप सभी बच्चे काफी अच्छे होंगे। My dear students, मैं Vinod Kumar बहल आप सभी बच्चों का हमारे इस चैनल में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। वेलकम और welcome back to this channel. My dear students, जैसा कि आप लोग को पता है कि यार आप डेली बेसिस पर अपडेट्स चेक कर रहे हैं, डेली बेसिस पर आप ये देख रहे हैं कि हमारा रिजल्ट कब आने वाला है। अब तक हमें यह पता था कि हमारा रिजल्ट 15 जुलाई को आने वाला है, ठीक है ना। कोई बोल रहा था पहले 12, 13, 14, फिर 15, बट आपको एक चीज एटलीस्ट कंफर्म हो जाएगी आज, जो हमारे यूजीसी के चेयरमैन सर ने बोला है कि हमारा जो रिजल्ट है, आपको ये वीडियो पूरे लास्ट तक देखने की कुछ कुछ बातें मैं बताऊंगा आपको। यहां पर यह बोला गया है, पहले इसको चेक करते हैं। Results of the CUET 2023 will be announced on Monday July 17। ये फाइनल है, ये कंफर्म कर दिया गया है, यानी आपका जो रिजल्ट है वो मंडे यानी दो दिन बाद 17 जुलाई को अनाउंस किया जाएगा। ऐसा क्यों? पहले बोला गया था result will be out on और बिफोर 15 जुलाई, लेकिन अब ऐसा नहीं है। कारण उसका सिर्फ इतना ही है कि यार यहां पर जो है ना, इन्होंने बहुत क्लियरली बोला है कि यार इतना बड़ा डेटा था, एरर फ्री रिजल्ट आए, इसलिए हम बोल रहे हैं। वैसे मुझे ना चीजें समझ में नहीं आ रही। अगर आप देखोगे 29 तारीख को यहां पर हमारे पास प्रोविजनल आंसर की रिलीज होती है, ठीक है ना। आप उसको चैलेंज, मतलब रिलीज पहले होती है, आप उसको 29 और 30 तारीख को चैलेंज कर सकते, ठीक है ना। आप यहां पर चैलेंज करते हैं, उसके बाद यहां पर रिवाइज्ड आंसर की 12 जुलाई को होती है, ठीक है ना, ये फाइनल आंसर की है। लेकिन अभी भी ऐसा बोला जा रहा है कि आप फाइनल आंसर की को भी चैलेंज कर सकते हो। आप यहां देखो, इधर न्यूज के अकॉर्डिंग क्या बोला जा रहा है कि कुल मिला के, कुल मिला के 841 क्वेश्चन पेपर यूज करे गए थे अलग-अलग लैंग्वेजेस में। 1,48,000 क्वेश्चंस थे। 29 जून से लेकर 31 मतलब 1 जुलाई तक आप जो आपका प्रोविजनल आंसर की था उसको आप चैलेंज कर सकते थे। 25,782 आंसर कीज इनको मिली थी, जिसमें से 3,886 आंसर की में गलतियां पाई गई थी वाकई में, तो वो यूनिक आंसर कीज थी, ठीक है ना। यहां पर अगर आप देखोगे सारा का सारा डेटा आप CUET समर्थ डॉट इन वाली साइट से ले सकते हैं, जो भी आपका डेटा होगा। सबसे बड़ी बात यह है जो हमारा रिजल्ट है ये अब हमें पता चल गया 17 जुलाई को आने वाला है। पर यार आप सोच के देखो 16 अगस्त से हमारी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी कॉलेजेस में, ठीक है ना, और पहले रिजल्ट आएगा उसके बाद ही तो काउंसलिंग शुरू होगी। और यहां पर यह भी बोला जा रहा है कि भैया आप फाइनल आंसर की को भी चैलेंज कर सकते हो। तो काफी ज्यादा मतलब अभी भी क्या ही बोलूं मैं उस चीज में, मैं सिर्फ एक ही चीज कहूंगा यार, मैं मतलब एनटीए से भी हम लोग ये रिक्वेस्ट करेंगे कि भाई देखो अगर रिजल्ट देना है या जो भी है तो यार बच्चों को एटलीस्ट लटका के ना रखे पहले से ही। पहली बात तो ये बहुत पहले आ जाना चाहिए था रिजल्ट, पर ठीक है वो कह रहे हैं कि इतना सारा डेटा था, एरर फ्री रिजल्ट बनाना था हमें, ये सब चीज करना है, ठीक है, बट फिर भी ये बोला जा रहा है कि आप फाइनल आंसर की को भी चैलेंज कर सकते हो। तो कहीं ना कहीं बातें हो रही है, बट अब अल्टीमेटली आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज है कि 17 जुलाई को आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है ना। आप ये समझ लीजिए कि यहां पर इस चैनल पर आपको सारी चीजें ऑन टाइम बता दी जा रही होगी, कब कब कैसे कैसे क्या है।
एक चीज और है कि आपका रिजल्ट जो भी आएगा, जैसा भी आएगा, उसके बाद जो काउंसलिंग है वो आपके हाथ में है कि आपको किस तरीके से कौन सा कॉलेज मिल रहा है, क्या है, वो तो डिसीजन तब बाद में लिया जाएगा ना जब पहले आपका रिजल्ट आएगा। तो बस एक यही छोटी सी अपडेट थी आपके लिए, जो कि छोटी तो नहीं है, बहुत बड़ी अपडेट है, ठीक है ना, कि हाँ मंडे को फाइनली आपका रिजल्ट आ जाएगा। Hope for the best. Confirm तो यही कर दिया कि मंडे को है, कहीं पता चले बाद में हमें संडे को न्यूज आ रही है कि यार मंडे को नहीं है, बट ठीक है, आप जब कंफर्म कर दिया है कि मंडे को रिजल्ट आएगा तो सत्रह तारीख को आपका रिजल्ट आ जाएगा। आप मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस है, आपको क्या लग रहा है, आपकी दिल की धड़कनें तेज है कि नहीं है, और कौन सा कॉलेज आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आपको ये कॉलेज मिल रहा होगा, ठीक है ना। काउंसलिंग उसके बाद स्टार्ट होगी हमारे अगस्त से, जो है मिड ऑफ अगस्त से हमारी कॉलेज के क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। तो कैसा फील हो रहा है आपको, कैसा लग रहा है आपको, मुझे ज़रूर बताइएगा। और ठीक है, हमारी पूरी टीम आपके साथ है, आप देख ही रहे हो। बाकी मुलाकात करेंगे आपसे आप ही के अगले वीडियो में, तब तक के लिए यार ऑल द वेरी बेस्ट बच्चों। बाय गाइस, बाय और जय हिंद।